Welcome to trailer review of Bhuj the pride of India. कहानी इस बार हार या जीत की नहीं, एक सिपाही की है, वो जो जानबूझकर सारे खतरों के सामने मौत की आंखों में आंखें डालकर दुश्मन से अकेले भिड़ने को तैयार खड़ा है। लेकिन जंग मैदान से नहीं आसमान से लड़ी जाएगी। सही पकड़े हैं, अपने देश का झंडा सिर्फ जमीन नहीं हवा में लहराने वाली एयरफोर्स को फाइनली एक सच्चा ट्रिब्यूट देने की तैयारी की गई है।
मराठा सिर्फ दो ही बात जानता है, मारना या मरना।
ajay devgn होंगे एक कट्टर सिपाही, वो जिसके लिए परिवार, प्यार ये सब कुछ बेकार है, सिर्फ हिंदुस्तान का झंडा लेकर घूमते हैं ये अपने दिल के अंदर।
ऐसा आपको क्या आता हूँ? हमें अपनी पोजीशंस चेंज करना है।
और जब इस बार किसी नालायक निकम्मे दुश्मन ने इस झंडे की तरफ आंख उठा के देखने की हिम्मत की है तो सिपाही निकल पड़ा है उसकी आंख नोचकर देश की इज्जत बचाने को।
त्याग की निशानी तो हिंदुस्तान मेरे बाप की कहानी है।
तानाजी याद है, वो जादू एक बार फिर से दोहराने का पूरा मास्टर प्लान तैयार किया गया है। छत्रपति शिवाजी महाराज बने शरद केलकर भी bhuj में कंधे से कंधा मिलाकर खड़े होंगे ajay devgn के साथ। पर सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है nora fatehi का कैरेक्टर, मतलब एकदम अनएक्सपेक्टेड है ये। अक्सर मोहतरमा अपने लटके झटकों से मौसम का तापमान ठंडे से गर्म करती हैं, पर इस बार इनके मुंह से दुश्मन को ललकारने वाले डायलॉग सुनकर सच बोलूं तो मजा आ गया। कैसे बोला, किस अंदाज में बोला, उस पर ध्यान ही नहीं गया। बंदी एक खतरनाक जासूस होने वाली है जो अपनी पहचान को मारकर दुश्मन को फ्यूचर में मौत के कफन में लपेटने की सीक्रेट तैयारी कर रही है। संजू बाबा एक ग्रे शेड कैरेक्टर प्ले करते हुए नजर आएंगे, वो जिसके चेहरे पे दुश्मन का रंग होगा लेकिन दिल में खून भारत का है। काफी हद तक चांसेस हैं कि ajay devgn की बहादुरी के बाद संजू बाबा की चालाकी bhuj को सलामत रखने में सबसे इंपॉर्टेंट होने वाली है। अब देखो, तीन मिनट का trailer देखने के बाद एक बात तो दो सौ परसेंट पक्की है, फिल्म में एकदम टॉप लेवल का एक्शन होने वाला है। खून खराबा प्लस मार धाड़, उसमें डाला गया देशभक्ति का इमोशन आंखों के लिए स्वर्ग समझ लो। एंड यस, डायलॉग्स की तो बात ही मत पूछिए, ऐसा लगता है किसी ने शरीर के अंदर हाथ डालकर दिल बाहर निकाल दिया हो। उस पर पीछे बजने वाला बेहद दमदार बैकग्राउंड म्यूजिक, सैल्यूट तो बनता है। उरी में बोला गया था ये नया हिंदुस्तान है, दुश्मन को घर में घुसकर मारना जानता है। और अब bhuj ने एक नया मैसेज दिया है, ये हिंदुस्तान घर में घुसे दुश्मन को बाहर निकालना भी जानता है, जिंदा नहीं कंधों पे। लेकिन दो चीजें हैं जिनकी वजह से पूरे मूड की ऐसी तैसी हो गई है। पहली ये मैडम, इनके सिर्फ कुछ शब्द ही काफी हैं किसी फिल्म के फ्यूचर पे सवाल उठाने के लिए। एक होती है एक्टिंग, फिर आती है ओवर एक्टिंग, और उससे भी ज्यादा ऊपर है इन मैडम की जानलेवा एक्टिंग। मतलब एक नॉर्मल से सीन को भी इतना बढ़ा चढ़ा के प्रेजेंट करना, कोई सीखे इनसे।
कि तब तक ये हिंदुस्तान रहे।
दूसरी शिकायत ये कि चलो जब तक trailer नहीं देखा था तो इतना बुरा नहीं लगा, लेकिन इन तीन मिनट को
आज इसी हिंदुस्तान के लिए
जिस दिन लड़ाई जीतूंगा
महसूस करने के बाद गुस्सा आ रहा है कि इस फिल्म को थिएटर में रिलीज क्यों नहीं कर रहे हो।
उसी दिन पगड़ी पहनूंगा।
ये वो सिनेमा है जिसका इस्तेमाल बॉलीवुड के रीमेक कॉपी कंटेंट की वैक्सीन बन सकता है, एक नई जिंदगी डाल सकता है ये अपनी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में। ऐसी फिल्म जो हम डिजर्व करते हैं बड़ी स्क्रीन पर देखना, आपने हमसे वो हक भी छीन लिया। घर के टीवी पर कंटेंट अच्छा लगता है, पर देशभक्ति का जश्न लोगों के बीच में खड़े होकर तालियां मार के सेलिब्रेट होता है। हॉटस्टार भैया बहुत गलत किए हो आप, पाप लगेगा। तो बस ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा अपने अंदर छुपे बैठे बच्चे को बाहर निकालने के लिए, क्योंकि फिल्म तेरह अगस्त को रिलीज हो जाएगी।
मेरे मरने का मातम मत करना, मैंने खुद ये शहादत चुनी है। मैं जीता हूं मरने के लिए, मेरा नाम है सिपाही।